प्रिथ्वी पर करीब सारे इलाकों को खोज लिया है तो आप गलत है क्योंकि प्रिथ्वी की भूस अपाटी पर तो ऐसी कई सारी घुपाए है कई रीमोट एरिया है ऐसी कई क्रेवस है जहाँ पर हम इंसानों ने आज तक कदम भी नहीं रखा है पर हम इंसानों के लिए इससे भी ज्यादा दुर्गम जगा एक है जिसके बारे में हम कुछ भी नहीं जानते और वो है प्रिथ्वी के महासागर जी हाँ हमारी प्रिथ्वी का सबसे बड़ा इलाका यो कहे कि सबसे बड़ा रहश्य हम आज हमारी धर्ती के महासागरों के बारे में सिर्फ 5% ही जानते हैं और महासागरों की 95% दुनिया ऐसी है जिसके बारे में हमें कोई इल्म भी नहीं है हो सकता है दोस्तों कि महासागरों की गहराई और उनके भीतर दबे कई रास के बारे में आप अंजान हो और आज मैं इस वीडियो में इन ही रहस्यों को आपके सामने खुलूंगा तो स्वागत है आपका दे नॉलेज में मैं हूँ ही देश किरी गोसाई और चलिए आज जानते हैं कि कितने गहरे हैं हमारे महा सागर और उसकी हर एक गहराई पर जाने पर हमें कौन-कौन सी चीज़े मिलेगी तो दोस्तों चलिए हम लगाते हैं गोटा और आप पहुचाओगे समुद्र तल की 40 मीटर की गहराई पर जहां समुद्रों का सबसे पहला पढ़ावाता है और यहां तक लोग स्कूबा डाइविन कर सकते हैं और आम तोर पर ज्यादा तर स्वीमर्स यहां तक ही स्वीम करते हैं लेकिन दुनिया के जाने माने स्कूबा डाइवर हार्वर्ट नीच ने 214 मीटर की गहराई में गोटा लगा कर रेकॉर्ड कायम किया था और अमेजिंगली ये रेकॉर्ड उन्होंने सिर्फ एक सास में पूरा किया था लेकिन इन से भी नीचे इनका रेकॉर्ड तोड़ते हुए एक आदमी गया था कितना नीचे तो 332 मीटर नीचे और इस रेकॉर्ड को एहमट घबर ने बनाया था और यहां से और नीचे करीब 443 मीटर नीचे जाने पर हमें विविद समुद्री जीव दिखाई देगे और ये गहराई एमपायर स्टेट बिल्लिंग की हाइट के बराबर है हम अगर इस से और नीचे और 500 मीटर की गहराई में जाते हैं तो हम पाएगे कि ये ब्ल्यू वहल मचली की मैकसिमम डाय लिमिट है यानि की ब्ल्यू वहल मैकसिमम इसी गहराई तक डाय लगाती है और यहां से और नीचे 535 मीटर का डीप लेवल पैगवीन्स की मैकसिमम डाय लिमिट है मतलब इस गहराई से नीचे पैगवीन्स डाइव नहीं लगाते है चले इस से और नीचे जाते हैं और हम देखते हैं कि हमें क्या मिलता है यहां से और थोड़ा नीचे जाया जाए और हम पहुच जाये के 700 से 7500 मीटर की गहराई तक यहां पर दोस्तों किसी इनसान का पर्मिशन के बिना जाना बहुत ही डेंजर साबित हो सकता है क्योंकि इतनी गहराई में दुनिया के विक्सित और पावरफुल देशों ने अपनी आधुनिक नुकलियर सबमरीन्स जगे जगे पर तैनात की हुई है यहां से और नीचे करीब 830 मिटर की गहराई दुनिया की सबसे बड़ी इमारत बूज खलीफा की हाइड जितनी है और इतनी गहराई में बूज खलीफा अपने टौफ के साथ पूरा डूब जाएगा यहां से नीचे जाने पर करीब 1000 मिटर की गहराई में जो विस्तार हमें मिलेगा ये महासागरों का स्कैरी जॉन कहलाता है और इसे स्कैरी जॉन इसलिए कहते हैं क्योंकि सूरज की किरने बस यहां तक ही पहुचती है इससे आगे सूरज की किरने नहीं जा सकती है और यहां से आगे का विस्तार पूरा अंधेरे में है और इसके अंदर की समुद्री जीव स्रिष्टी बेहत रूमान चक और खतरनाक है इतनी गहराई में कोई भी इंसान बिना किसी उपकरणों के डायू नहीं लगा सकता है क्योंकि यहां का वाटर प्रेशर वीनस ग्रह के सरफेस के बराबर है और इस लेवल पर बिना कोई एक्विटमेंट के कोई भी इंसान पल भर में मर जाएगा इससे नीचे की 1200 मिटर की गहराई समुद्रिक कछों के लिए डिपेस्ट डाइवेरिया माना चाता है और गहराई में करीब 2000 मिटर नीचे जाने पर हमें यहां पर बहुत ही अद्बूत खतरनाक और रोचक जीव स्रिष्टी दिखाई देती है याद रहे यहां पर कुछ भी देखने के लिए हमें हाई पावर टॉर्च की जरूरत पड़ी की लेकिन यहां पर पाई जाने वाली एंगलो फिश एक ऐसी प्रजाती है जिसे कुदरत ने ही उसके आगे टॉर्च दे रखी है इसे लाइट फिश भी कहा जाता है और इसके मूँ के आगे बायो लूमनेसेंट लर्स लड़के होते है जो एक टॉर्च की तरह चबकते है और समुद्र की इतनी गहराई में अंधेरे में इस फिश को रास्ता दिखाते है कुद्रत भी बड़ी कमाल की चीज है दोस्तो और गहराई में करीब बाईस सो मीटर के लेवल पर आपको स्परम वेल्स दिखाई देगी और यहाँ पर आपको डडंबल्स ऑक्टोपस भी दिखाई देगे यह समुद्री तल के सबसे डीपेस लेवल पर जेने वाले ऑक्टोपस है और डीप 4,000 मीटर की गहराई के समुद्री एरिया को एविजल जॉन कहते है और यहाँ का वाटर प्रेशर 11,000 पाउंड्स के बराबर होता है और ज्यादा नीचे करीब 4,200 मीटर का डीप लेवल दुनिया के लगबग आम महासागरों का एवरेज डीप लेवल है लेकिन दुनिया के कई महासागर इससे भी ज्यादा गहरे है समुद्र तल से 6,000 मीटर की गहराई वाले विस्तार को हैडल्स जॉन कहते है और यहाँ का वाटर प्रेशर एक इनसान पर जम्बो जेट विमान रखने के बराबर होता है यहाँ से अगर और नीचे जाए तो 8,848 मीटर की गहराई समद्र तल से उपर जमिन के उपर माउंट एवरेश्ट की चोटी के बराबर है और नीचे 10,916 मीटर की गहराई का विस्तार वो विस्तार है जब इनसान सबसे पहले इतनी गहराई तक पहुचा था और इतनी गहराई तक जाने वाले विरले, डाउन वाल्स और जेक पैकल थे और इन दोनों ने इतने डीप जाने का रेकॉर्ड सन 1960 में बनाया था ये लोग उस वक्त की सबसे एडवांस टेकनलोजी की सबमरीन के साथ समुद्र की इतनी गहराई में गहे थे और उनको सबमरीन की फास्टे स्पीड से इतनी गहराई तक जाने के लिए साड़े पांच घंटे से भी ज्यादा समय लगा था और इतनी डीप में समुद्र के पानी का प्रेशर इतना ज्यादा था कि उनकी आधुनिक सबमरीन के ग्लासिस भी तूटने लगे थे और इसलिए वो महज 20 मिनिट से भी कम वक्त वहाँ पर रूप कर वहाँ से वापस लोता है लेकिन हम यहाँ से वापस नहीं लोटने वाले हम आगे जाने वाले हैं इससे भी और नीचे 10,972 मीटर की गहराई आस्मान में किसी एरलाइन्स के हाइस लेवल पर सफर कर रहे इनसान और प्रित्वी की सतह के बीच के फासले के बराबर है आम तोर पर हवाई जहाज 10,000 मीटर से 11,000 मीटर की उचाई पर उड़ते है और वहाँ उपर से आपको नीचे जो जमेन दिखाई देती है ये गहराई प्रित्वी की सर्फेस से यानि की समुद्री तल से उतनी ही नीचे है और उससे भी नीचे 10,994 मीटर की गहराई आज तक की हम इनसानों द्वारा नापी गई समुद्र की डीपेश्ट गहराई है और इसे दचेलेंजर डीप भी कहते है इस गहराई को वेश्ट पैसिफिक महासागर में नापा गया है और इस जगह को मार्याना ट्रंच कहते है पैसिफिक महासागर के अंदर खोजा गया ये पॉइंट आज तक का प्रित्वी पर खोजा गया सारे समुद्र तल का सबसे डीपेश्ट लेवल है पर माना जाता है कि समुद्र इससे भी गहरा है लेकिन आज तक हम उन जगहों को खोज नहीं पाए है माना जाता है कि हम इंसान सीर्फ 5 प्रतिशक ही समुद्री विस्तार को आज तक खोज पाए है और बाकी का 95 प्रतिशक समुद्री विस्तार ऐसा है जहां तक आज तक हमारी नजर नहीं गई हो सकता है कि भविश्य में हमें और भी गहरे समुद्री लेवल की जानकारी मिले और ये भी हो सकता है कि हमें वहाँ पर ऐसी जिवसुष्टी मिले जो हमारे लिए किसी एलियन से कम न हो हो सकता है कि हमें समुद्रम में भविश्य में कोई नई दुनिया ही दिख जाए या कोई अंजान एलिमेंट्स या अग्यात नैसर की खजाना भी हमें मिल सकता है इंसानियत की ये खोज जारी रहेंगी आपको ये एपिसोड कैसा लगा हमें कमेंट्स करके जरूर बताए और अगर आप नए है तो हेल्धी नॉलज़ के लिए हमारी चैनल दर नॉलज़ को जरू सब्सक्राइब करें आगे मिलेंगे फिर एक नॉलज़िबल एपिसोड के साथ तब तक के लिए खुश रहें टेक कैर